हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर netflix का शो Maamla Legal Hai। कहना चाहिए ये बहुत खूबसूरत शो है और बहुत दिनों बाद एक ऐसा शो आया है जो लगता है यहाँ की मिट्टी से जुड़ा है। Delhi, पटपड़गंज, East Delhi. जो Delhi वासी नहीं है उनके लिए पता नहीं ये जगत कैसा लगेगा, अलग सा लगेगा। बट अगर आप Delhi वाले हैं तो इन सारे किरदारों से आप ज़रूर मिले होंगे, क्योंकि ये East Delhi को बहुत अच्छे से दर्शाता है। और क्योंकि Delhi के इस क्षेत्र को मैं जानता हूँ, मैं कहूँगा कि ये सारे कलाकार बेखूबी अपने किरदारों में घुस गए। और कहना चाहिए Nidhi Bisht और Ravi Kishan जी ने तो मज़ा दिला दिया। I think इससे बढ़िया डिलीवरी और ट्रूनेस टू द कैरेक्टर बहुत कम देखने को मिलता है। मेरी तरफ से तो ये must see, must recommended show है। इस समय netflix पे hindi में इससे बेहतर कुछ नहीं है। इसमें कई चीज़ें बहुत रियल हैं। हर एपिसोड के बाद आपको एक छोटा सा पेपर आर्टिकल दिखेगा। वो आर्टिकल ये बताएगा कि इस एपिसोड में जो मूल कहानी थी वो जिंदगी में हो रखी थी। बंदर का उपद्रव और उसके कारण प्रॉब्लम्स, लॉयर और पुलिस के बीच में हाथापाई, ये सारी चीजें वो हैं जो जिंदगी में होती रही हैं। इस शो में एक इमोशनल और एक हेवी एंगल भी है Ravi Kishan जी और उनके पिताजी के बीच में। अब शो में डेप्थ लाने के लिए, एक बैकग्राउंड स्टोरी देने के लिए, एक कैरेक्टर डेवलपमेंट के लिए ये सब चीज़ें की जाती हैं। बट मैं ये कहूँगा कि ऐसा नहीं है कि इसके बिना शो में डेप्थ नहीं आती। आनंद जोशी का जो कैरेक्टर है और उसका जो कहने का तरीका है कि आप मेरी क्रश हो, वो बहुत ही खूबसूरत है। इस सीरीज में एक सीन है जिसमें वो अपने होने वाली मंगेतर को और उसके पिताजी को और अपने पिताजी को एक महंगी गाड़ी के एग्जाम्पल से बताता है कि असली प्यार और असली अट्रैक्शन में क्या फ़र्क होता है। वो दिखाता है कि मिडिल क्लास बंदा किसी हाई क्लास चीज़ से अट्रैक्ट तो हो सकता है, उस पर क्रश भी कर सकता है, बट जब वो अपना जीवन साथी चुनता है तो वो ऐसा कोई चुनता है जिसके साथ जीवन बिता सके। ये एक बहुत प्यारी, बहुत डीप रूटेड बात है जो बहुत हल्के से, बहुत आराम से समझाई गई है। और ये शायद हमने अपनी ज़िंदगी में हम सबने किया होगा। हम उस एक चीज़ को पाने की कोशिश या इच्छा रखते हैं जो शायद हमारे हैसियत से बाहर हो, और जीवन साथी हम वो चुनते हैं जो हमें प्यार, खुशी सब कुछ दे।
इस शो में जो एक रियलिटी है, जो एक सिंप्लिसिटी है, वो बहुत अच्छी है। और कई डायलॉग्स के सीक्वेंसेस तो अमेजिंग हैं। वो गाली वाला सीक्वेंस तो च जब तक नहीं लगता है तो गाली नहीं होती है। अरे वाह वाह, मतलब उसके इतने मीम बने हैं, इतने मीम बने हैं। Nidhi Bisht has become a legend. वो वाइट एंड ब्लैक साड़ी एक ही कॉस्ट्यूम में पूरा सीज़न निकालना बहुत बढ़िया। अगर आपने एंडिंग नहीं देखी है तो मैं स्पॉइल नहीं करूंगा, क्योंकि एंडिंग में एक बहुत अच्छा ट्विस्ट है। Ravi Kishan जी का जो कैरेक्टर है वो ऐसा बदलाव लेगा कि आप सोच के हैरान हो जाओगे। जजेस का जो रोल है वो इतना प्यारा है, इतने इंटरेस्टिंग है, मतलब और हम सब इतने ह्यूमन है ना, हमें सबको एक, चाहे हम कहीं भी पहुंच जाए ज़िंदगी में, हमें सबको वो चाहिए होता है कि हमें लोग इज्जत दें, हमारा नाम हो। तो वो बहुत प्यार से दर्शाया गया है। स्मार्ट आदमी कैसे चीज़ें कर सकता है और कॉमन सेंस और street time is amazing. Ravi Kishan ji अपने करियर में आगे बढ़ रहे हैं, क्यों? क्योंकि वो अपने स्ट्रीट स्मार्टनेस का यूज़ कर रहे हैं। वो सामने वाले को रीड करते हैं और फिर सोचते हैं कि उस आदमी को कैसे अपने सांचे में ढाला जाए। तो अमेजिंग है ये शो, बहुत प्यारा है। नैना ग्रेवाल का रोल इंटरेस्टिंग है और उनकी केमिस्ट्री आनंद जोशी के साथ बहुत प्यारी है। बहुत मज़ा आता है। पब्लिक प्रोसिक्यूटर पीपीजी जो बने हैं, आय हाय, उनसे तो मज़ा आ गया शो में। ओवरऑल ये बहुत फील गुड शो है। मैं कहूँगा अगर आपने नहीं देखा है तो आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट <laughs> चीज़ मिस कर दी है, तो मेरी एडवाइस होगी ज़रूर जाके देखें। netflix का टॉप टेन ट्रेंडिंग शो है इंडिया में, एंड मैं तो कहूँगा ये टोटली डिज़र्व करता है ये। आ, ये सीज़न टू का वेट रहेगा, कहानी में काफ़ी चेंज आएगा अगर जो स्टोरी लाइन चल रही है उस पर हम चलेंगे। Can't wait, can't wait to see how the characters grow, creators क्या लेके आते हैं, कैसे इसको आगे बढ़ाते हैं, क्या हम पटपड़गंज में ही रहते हैं, क्या हम कहीं और जाते हैं। मैं चाहूँगा कि हिंदुस्तान के अलग-अलग शहरों के ऐसे लोकेशंस दिखाए जाएं जिनकी अपना एक कैरेक्टर है, अपना एक फील है, तो शायद हमें पता चले। अब हम Delhi वासी हैं तो हम पटपड़गंज से रिलेट कर रहे हैं, क्या पता बैंगलोर में, चेन्नई में, अहमदाबाद में ऐसे कई जगह हों जहां ऐसे किरदार मिलते हों जिनका अपना एक स्टाइल हो, जिनका अपना एक बात करने का तरीका हो, जहां काम करने का तरीका ही अलग होता है। East Delhi ऐसा ही है कि यहाँ सरकारी दफ्तरों में जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है रास्ता, उसकी जगह स्टोर लग जाएगा जी, किसी को फ़र्क नहीं पड़ेगा कि वो साइन बोर्ड है कि नहीं है।
यही खूबसूरती भी है, यही चैलेंज भी है। और निर्देशक ने ये दोनों चीज़ें बहुत प्यार से दिखाई हैं। तो मैं बोलते हुए थक नहीं रहा हूँ, मैं फिर रिपीट करूँगा, शो ज़रूर देखें। It is amazing, one of my favourite shows. Hopefully आपको रिव्यू पसंद आया हो। पसंद आया होगा तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा और चैनल के साथ बने रहिएगा और रिव्यूज़ आते रहेंगे। Do take care, it is always good to talk to you. Bye bye.